तो एक हफ़ते भी ढंक से नहीं बीते कि BSNL यानि कि भारत संचार निगम लिमिटेड भी अब फुल पावर में आ चुका है और पिछले एक हफ़ते में BSNL के साथ इतने ज्यादा नए यूजर जुड़े हैं कि मानो जियो, एयर टेल और वी आई की छुट्टी ही होने वाली और BSNL की तरफ से 5G को लेकर एक ऐसी अपडेट आई है जिसने जियो, एयर टेल और वी आई जैसी इन तीनों बड़ी-बड़ी टेली कम्यूनिकेशन कंपनियों की नींद हराम करके रख दिया है। रिचार्ज प्लान बेहद ही सस्ते हैं और वह टेली कम्यूनिकेशन कंपनी है BSNL जहां जियो, एयर टेल और वी आई के द्वारा रिचार्ज प्लान को महेंगे किये ढंक से एक हफते भी नहीं बीते कि BSNL की घर वापसी ने सब की नींद उड़ा कर रख दिया है। मिलकर सस्ते दामों में हाई स्पीड इंटरनेट देने के लिए ऐसे प्लान की शुरुआत कर चुका है जिससे मोबाइल फोन यूजर को BSNL ही सबसे अच्छा और सस्ता ओप्शन नजर आ रहा है। आखिरकार Tata Group ने BSNL के साथ मिलकर ऐसा कौन सा प्लान मारकेट में लेकर आया है जिसने Jio और Airtel तक को हिला कर रख दिया है इस वीडियो में समझते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले भारत की सरकारी टेलिकॉम कंपनी मौके का फायदा उठाते हुए घर वापसी कर चुकी है। उसके लिए वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। क्योंकि यह आपके लिए एक सेकेंड का काम है। लेकिन इससे हमारी काफी बड़ी मदद होती है। दरसल हाल ही में जियो, इयर्टेल और वियाई की तरफ से अचानक से 20-25% तक रिचार्ज की कीमतों को महंगा कर देने से आम जनता पूरी तरह से परेशान हो चुकी है। और खासकर इसमें वह स्टूडेंट परेशान हो चुके हैं जो अभी तक इंटरनेट के भरोसे ही आनलाइन क्लास लेकर पढ़ाई कर रहे थे। और लगभग सभी इंटरनेट यूजर जयो के उपर गुस्से में है। इसलिए चारों तरफ जहां देखो सोशल मीडिया पर बायकॉट जो की ही बातें चल रही है। हम आगे की जानकारी दें उससे पहले आप इस वीडियो फोटेज को देखें। यानि की इस वीडियो को देखकर आप समझ सकते हैं कि इसी बीच भारत की सरकारी टेली कम्यूनिकेशन कमपनी बीसनल बाजी मारता हुआ दिखाई दे रहा है। क्योंकि एक समय था जब बीसनल अपने आप में किंग हुआ करता था। लेकिन इन ही प्राइवेट सेक्टर की टेली कम्यूनिकेशन कमपनीयों के कारण बीसनल को पीछे हटना पड़ा। क्योंकि बीसनल सरकारी स्वामित्व वाली कमपनी थी जिससे उसको बराबर फंडिंग नहीं मिल पाई। इसलिए जब Airtel, Jio और Vodafone Idea जैसी प्राइवेट टेलिकॉम कमपनियां हाइ स्पीड 4G सर्विस प्रोवाइड करने लगी तो बीसनल के यूजर में कमी आने लगी। और सभी ने यह कहना शुरू कर दिया कि BSNL ढंक से 4G नेटवर्क में प्रोवाइड नहीं कर पा रहा है जिससे BSNL के सभी यूजर इनहीं तीनों टेलिकॉम कमपनियों के यूजर बन गए। लेकिन एक तरीके से इन कमपनियों ने एक बार लोगों को गुलाम बनाया, उसके बाद सभी मोबाइल यूजर की जेब खाली करने में हाथ धोकर पीछे पड़ चुकी है। और जब इंटरनेट यूजर परेशान हो चुके हैं, तो उन्हें अब BSNL की याद दोबारा से आ चुकी है। हालांकि इस समय Airtel, Jio और V.I. देश भर में 5G सर्विस दे रहे हैं, लेकिन अभी तक BSNL की 4G सेवा ही उपलब्ध है। फिलहाल BSNL की तरफ से हाल ही में 5G SIM launch को लेकर एक बहुत बड़ी जानकारी सामने आ रही है। BSNL की तरफ से 5G launch को लेकर जो सबसे बड़ी अपडेट सामने आई है, उसको तो हम आपको बताने ही वाले हैं। साथ में आपको ये भी बताएंगे कि आखिरकार जियो Airtel और V.I. ने अपने रिचार्ज कीमत को अचानक इतना ज्यादा महंगा क्यों किया। लेकिन सबसे पहले BSNL के सस्ते प्लान के बारे में जान लेते हैं कि आखिरकार सभी लोग BSNL में ही अपने SIM को पोर्ट कराने की बात क्यों कर रहे हैं। तो प्राइस हाइक के बाद BSNL के प्लान काफी ज्यादा सस्ते हो गए हैं क्योंकि प्राइवेट सेक्टर कमपनियां 869 में 84 दिन वाला अपना सबसे बेस्ट प्लान ओफर कर रही है। वही BSNL सिर्फ 500 निन्यामवे रूपए में ही इस से ज्यादा बेनिफिट्स वाला हाई स्पीड इंटरनेट का बेस्ट प्लान ओफर कर रहा है। यानि कि देखा जाए तो BSNL का प्लान इन तीनों प्राइवेट सेक्टर की कमपनियों से काफी ज्यादा सस्ता है। और हाल ही में BSNL की तरफ से अचानक मौके का फायदा देखते हुए टावर की संख्या को और भी ज्यादा बढ़ा दिया गया है। और BSNL अपने नेटवर्क कवरेज को बढ़ाने में इसलिए काम्याब हो रहा है क्योंकि हाल ही में टाटा की तरफ से 15,000 करोड रुपे की फंडिंग BSNL को मिल चुकी है। जिसका उपयोग करके BSNL लगातार उन शहरों और गाम कस्बे में अपने 4G टावर्स को बढ़ाने में जुट चुका है जहां पर इस समय BSNL के 4G नेटवर्क उपलब्ध नहीं है। और साथ ही BSNL इन 4G टावर को इस तरीके से सेट अप कर रहा है ताकि इसे अगले साल 2025 में 5G टावर में आसानी से अपग्रेड किया जा सके। और आपको जानकर हैरानी हो सकती है कि BSNL फ्री में 4G SIM कार्ड बाटना शुरू कर दिया है। यहां तक कि यह टेली कम्यूनिकेशन कमपनी शुरुवाती दौर में फ्री में इंटरनेट और डेटा नए यूजर्स को प्रोवाइड कर सकती है। और BSNL ने इसकी खुद जानकारी दी है कि इस महीने में जुलाई की शुरुवात में उसके साथ इतने नए यूजर जुड़े हैं जितने आज से पहले कई सालों में नहीं जुड़े। दैनिक भासकर की एक रिपोर्ट के मुताबिक BSNL के सिम की जो बिक्री है वह जुलाई के महीने में तीन गुना बढ़ चुकी है और तीन गुना बढ़ोतरी तब हो चुकी है जब जियू के द्वारा रिचार्ज प्लान को महंगा किये धंग से एक हफते भी नहीं बीते। बलकि Airtel, Gio और V.I. के जो सिम की BSNL में पोर्टेबिलिटी थी उसमें भी धाई से तीन गुना की बढ़ोतरी हुई है। प्रोवाइड करने में जुट चुका है। और बताया जा रहा है कि साल 2025 में पूरे देश भर में BSNL के 5G नेटवर्क उपलब्ध हो जाएंगे। चलिए, अब बात कर लेते हैं कि आखिरकार तीनों टेलीकॉम कंपनियों ने एक साथ पैसे क्यों बढ़ाए। तो आपको बता दे कि इन तीनों कंपनियों ने रिचार्ज के रेट को बढ़ाने के कई कारण गिनाए हैं, लेकिन इन तीनों प्राइवेट सेक्टर की कंपनियों ने प्लान की कीमत बढ़ाने का मुख्य कारण ARPU को बताया है। टैरिफ प्लान बढ़ने से इन कंपनियों का जो एवरेज रेट सेक्टर की कारण गिनाए है।